Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे नानी दादी के हाथों वाला कम तेल में बना दो तीन साल तक चलने वाला आम का sukha achar। इस अचार को इस तरीके से ही सूखा स्टोर करके रखा जाता है। इसे तेल में डिप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। जिस तरीके से हम इसे बनाएंगे तो पूरा दो तीन साल तक ये अचार आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इसलिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, इसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। इस अचार में आपको वही टेस्ट मिलेगा जो हमने बचपन में खाया था, तो क्यों ना बचपन की यादों को ताज़ा करें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिए हैं तीन किलो अचारी आम। अचारी आम देखने में थोड़ा छोटे साइज़ का होता है लेकिन बहुत खट्टा होता है, तो हमें ऐसा ही अचार के लिए आम चाहिए। तो सबसे पहले हमने इनको खुली बाल्टी या टब में डालकर खुले पानी में दो तीन बार अच्छे से धोना है। धोने के बाद कपड़े से हल्का सा इनको पोंछ ले, क्योंकि काटते टाइम थोड़ी आसानी होती है, आम फिसलता नहीं है। आम के इस पोर्शन को हमने निकाल लेना है, तो पहले ही आपने सारे आमों से ये पोर्शन निकाल के अलग कर देना है। अब इस तरह से आम कटर ले लें और इस तरह से हमने आम को काटना है। अगर आपके पास आम कटर नहीं है तो आप सिंपल छुरी से भी इसे काट सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। और दूसरी ऑप्शन है कि जब भी आप आम खरीदने जाएं तो सब्ज़ी वाले से फ्रेश बिल्कुल आम कटवा कर ही घर लाएं। और घर में लाकर उन सारे आमों को आपने तीन चार बार खुले पानी में अच्छे से धोना है और फिर उनको दो दिन की अच्छी धूप लगानी है। आम का छोटा बड़ा साइज़ आप अपने चॉइस के अनुसार कर सकते हो। और अगर आपको इस तरह से लंबे साइज़ में आम की कटिंग पसंद है तो आप इस तरह से भी आम को काट सकते हो। चौकोर पीस पसंद है तो इस तरह से काट लें। अगर ट्रेडिशनल तरीके से काटने हैं तो लंबाई में काटें। वैसे लंबाई में काटना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो जैसी भी शेप में आपको पसंद हो आप वैसे काट लें। आम की गुठली में जो वाइट कलर का बीज सा होता है उसे हमने निकाल के फेंक देना है। अगर आप छुरी से काट रहे हैं तो इस तरह की छुरी लें। इस छुरी में हल्के से कट से होते हैं जिससे बड़ी आसानी से आम कट जाता है। इस वाली छुरी से आप बड़ी इजीली आम काट सकते हो। आधे से ज़्यादा आम मैंने इस छुरी से ही काटे हैं और बाकी के आम मेरे हस्बैंड ने आम कटर से काटे हैं, क्योंकि हम लेडीज़ के बस की बात नहीं होती आम कटर से काटना, क्योंकि इसमें बहुत ज़ोर लगता है। इस तरह की नुकीली छुरी से जब आप काटोगे तो बड़े इजीली आम कट जाते हैं। इस तरह से हमने सारे आम काट लिए हैं। अब हमने ज़रूरी चीज़ क्या करनी है कि धूप में कोई सूती कपड़ा बिछा देना है और पतला पतला करके इन सारे आमों को हमने उस पर सूखने के लिए डाल देना है और इनको हमने दो तीन दिन की अच्छी धूप में सुखाना है। तीन दिन की धूप लगाने के बाद आम कुछ इस तरह से हमारे सूख जाने चाहिए। आम का छिलका कुछ इस तरह से सॉफ्ट होना चाहिए, बस इतना ही हमने इनको सुखाना है। आम के पीस में कुछ इस तरह से नरमाई सी रहनी चाहिए।
तीन दिन में मैंने इनको कुल बारह घंटे की धूप लगाई है। आम को सुखाने के बाद और जो काटने के बाद वेस्ट निकला था वो करीब आधा किलो हमारा इससे कम हो गया है। तो अचार में जो हम मसाले ऐड कर रहे हैं वो ढाई किलो के हिसाब से डाल रहे हैं। पैन में मैंने डाला है एक सर्विस स्पून मेथी दाना, मतलब बड़ा वाला चम्मच। इसे कुछ सेकंड रोस्ट करने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच मीठी सौंफ डाल दें और पौना चम्मच इसमें कलौंजी डाल दें। इनको हमने ज़्यादा देर रोस्ट नहीं करना है, जस्ट इसे हमने गर्म करना है ताकि मॉइस्चर इनका ख़त्म हो जाए और फिर इनको निकाल देना है। अब उसी पैन में हमने एक बड़ा चम्मच मीठी सौंफ फिर से डालनी है और एक बड़ा चम्मच ज़ीरा और पंद्रह से बीस लाल मिर्चें, एक बड़ा चम्मच काली सरसों। इनको भी हमने बस गर्म करना है और निकाल लेना है। अगर आपके पास अच्छी तीखी धूप है तो आप इनको धूप में भी सुखा सकते हो, फिर आपको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मीठी सौंफ, ज़ीरा, सरसों और लाल मिर्चों को हमने दरदरा सा पीस लेना है। कुछ इस तरह से दरदरा सा ही पीसना है, बहुत बारीक नहीं करना है। और जो बाकी के मसाले हमने बचाए हैं उनको हमने साबुत ही डालना है। अब पैन में तीन बड़े चम्मच सरसों के तेल के डाल दें। अचार आप कोई भी बनाएं, सरसों के तेल में बनाएं। इस तेल को अब हमने कोई धुआं लगने तक नहीं पकाना है, बस अच्छे से गर्म होने देना है। जब आपको लगे कि तेल गर्म हो गया है तब हमने इसमें डालना है चार पाँच चुटकी हींग। इस अचार को हम बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हैं तो हींग को आपने इसमें से बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है हींग का इसमें। जैसे ही हमने इसमें हींग डाला था उसी टाइम हमने गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। हींग को हमने कुछ सेकंड ही रोस्ट करना है और इस गर्म तेल को हमने इन पीसेस के ऊपर डाल देना है। जो मसाले हमने पीसे हुए थे और जो साबुत मसाले थे उन सबको हमने इसमें डाल देना है कुछ इस तरह से। और दो बड़े चम्मच इसमें हमने नमक के डाल देने हैं। नमक आपने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा रखना है क्योंकि नमक जो है वो प्रिजर्वेटिव का काम भी करता है। और डेढ़ छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। इन सबको हमने बड़े अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको मसाला मिलाते टाइम तेल थोड़ा कम लगे तो थोड़ा सा तेल आप इसमें और ऐड कर सकते हो, पर पूरी तरह से जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब आपको इसमें तेल डालने की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा सा कलर लाने के लिए दो छोटे चम्मच मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस लाल मिर्च पाउडर से अचार में बहुत बढ़िया सा कलर आ जाता है। अब सबसे ज़रूरी चीज़ हमने इसमें ऐड करनी है वो है सफ़ेद सिरका। चार छोटे चम्मच हमने इसमें सफ़ेद सिरका ऐड करना है। ये सफ़ेद सिरका एक प्रिजर्वेटिव का काम करता है। ये सिरका इसे लंबे समय तक ख़राब होने से बचाएगा। अब हमने लेना है कांच का जार। तो इस जार को हमें स्टेरलाइज करने के लिए पानी में उबालने की ज़रूरत नहीं है। इसे हमने बर्तन वाले सोप से अच्छे से धोना है। फिर ढक्कन और जार को हमने धूप में अच्छे से सुखा लेना है। उसके बाद हमने इस अचार को इसमें डाल देना है। आधा अचार मैं आपको बाउल में निकाल कर दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया कलर आया है इस अचार का। इस अचार को हमने तेल में कोई डिप नहीं करना है। थोड़े से तेल के मॉइस्चर से ही सात आठ दिनों में ये अचार सॉफ्ट हो जाएगा। इसे धूप में रखने की भी ज़रूरत नहीं है।
ये अचार दो तीन साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। आपने इस अचार को बचाना है तो सिर्फ गीले चम्मच से और गीले हाथों से। ट्रेडिशनल तरीके से बने इस आम के अचार को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करें और प्लीज़ मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.